रितिक रोशन और टाइगर श्राफ के फिल्म वार ने बॉक्स ओफिस पर धमाल मचा दिया फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर पहले दिन सारवर्दी कलेक्शन का रिकॉर्ड बना दिया और पहले सब्ता में ही 200 करोड के पार निकल गई इस बात की काफी संभावना है कि यह फिल्म 300 करोड तक मौच जाएगी और इस फिल्म को हिट मान लिया गया है क्यों फिल्म ने मचाई थूं? क्यों की गई पसंद, पेश है ये पाच कारण कारण नमबर वन, बेमिसाल जोडी आदिती चोप्रा ने आधिबाजी तो तभी मार ली थी जब उन्होंने रित्तिक और टाइगर की जोडी को साइन कर लिया था एक्शन और डांस में दोनों माहिर है बॉलिवुट के हैंसम हीरो है दोनों की जबरदस फैन फॉलोइंग है एक हे टिकेट में दोनों को साथ में देखने के रोमांच में दर्शक अपने आपको रोक नहीं पाए और सीधे सिनेवा घर में दौर लगा दी इस जोड़ी के कारण फिल्म को बॉक्स ओफिस पर धमा के दार ओपनिंग मिली और बाकी का काम आसान हो गया कारण नमबर दू एक्शन एक्शन और सिर्फ एक्शन ट्रेलर में एक्शन सीन देखकर ही मज़ा आ गया था तो फिल्म देखने में आना ही था फिल्म में लाजवाब एक्शन सीन है जो दर्शकों को सीट पर चिपकाए रहते है टाइगर शाफ का एंट्री सीन तो कमाल का है कार और बाइक के द्वारा पीछा करने वाले स्टन्स में रोमांच उचाईयों को छूता है थोड़ी थोड़ी देर में लगातार एक्शन सीन आते रहते है और दर्शकों को रोमांच चेत करते रहते है कारण नमबर तीन नाम ही काफी है फिल्म का टाइटल फिल्म के कंटेंट को बिल्कुल सूट करता है नाम देखकर ही दर्शकों ने अंदासा लगा लिया कि किस तरह के फिल्म उनको देखने को मिलने वाली है और यह नाम भी दर्शकों को खीचने में कामियाब रहा कारण नमबर चार तेज गती से भागते फिल्म इस बात में कोई शक नहीं है कि फिल्म में कई खामिया है कहानी का साथ छूटता रहता है लेकिन फिल्म के स्प्रीड इतनी थेज रहती है कि दर्शकों को कुछ सोचने को नहीं मिलता और खामियों पर ध्यार नहीं जाता इस कारण खामिया छुप जाती है कारण नमबर पाच जोड़दार पहला हाफ दूसरे हाफ के मुकाबले फिर्म का पहला हाफ भैतर है आम दर्शिकों को फिर्म के पहले हाफ में ही इतना मज़ा जाता है कि वे कमजोर दूसरा हाफ भी पचा लेते हैं कि मुकाबल पहले इतना में हाफ प्राद का प्रॉसरा हाफ कि मुक्नने रहाफ भी लेकी के भी कर दोस्वास अबर देराय का प्रेश्ग और दोस्वास